Welcome friend, मैं मंतोष और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel technical Mantosh में। सो friends, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि PM Awas Yojana 2024 का जो नया लिस्ट है वो जारी हो चुका है। अगर आपने पीएम आवास योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन किया है तो आप किस तरह से चेक कीजिएगा कि आपके पीएम आवास योजना लिस्ट में नाम आया है कि नहीं आया है। तो इसको चेक करना बहुत ही आसान है। मैं आपको इस वीडियो में बहुत ही सरल तरीके से बतलाने वाला हूँ कि आप पीएम आवास योजना का जो लिस्ट है वो किस तरह से चेक करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में नहीं आए तो मेरे चैनल को Subscribe कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल में या लैपटॉप में किसी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र को ओपन कर लेने के बाद आपको करना क्या है, आपको सर्च बार में टाइप कर देना है Pmayg dot N I C dot in. आपको लिख लेने के बाद सर्च पे क्लिक कर देना है। सर्च पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा, जहां पे आप देख सकते हैं आवास योजना का जो ऑफिशियल पोर्टल है वो आपको यहां पे देखने के लिए मिल जाएगा। आप देख सकते हैं यहां पे जो अभी तक कितना जो रजिस्ट्रेशन हुआ है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है, कितना सक्शन हो चुका है वो भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है, कितना जो कंप्लीट है, कितना का घर कंप्लीट हो चुका है वो भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है, और कितना पैसा अभी तक भेजा जा चुका है वो भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। तो आपको किस तरह से चेक करना है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ऊपर में आपको थ्री लाइन देखने के लिए मिल जा रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है आवास सॉफ्ट। तो आपको क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है रिपोर्ट। आपको क्या करना है, ये रिपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले आना। नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है सोशल ऑडिट रिपोर्ट्स, यहाँ पे बेनिफिशियरी डिटेल्स फॉर वेरिफिकेशन। तो आपको क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा, जहां से आपको कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करने होंगे। जैसे कि सबसे पहले आपको यहाँ पे स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पे सारा स्टेट देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप जिस स्टेट से हैं वो स्टेट आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। स्टेट को सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो सेकेंड वाला ऑप्शन है आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ से आपके डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है। तो डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आपको जो थर्ड वाला ऑप्शन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ से आप अपने सब डिस्ट्रिक्ट मतलब आपका जो ब्लॉक है वो ब्लॉक को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। ब्लॉक को सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो चौथा पॉइंट दिख रहा है आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ से आप अपने गांव को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आपका जो गांव है वो गांव आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। गांव को सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक बार फिर से सिलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको आवास योजना का कौन सा ईयर का जो लिस्ट है वो चेक करना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे सबसे नीचे आना। नीचे आने के बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है 2024 से 2025। आपको इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसको सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको क्या करना है, एक बार फिर से यहाँ पे सिलेक्ट का ऑप्शन दिखेगा, आपको इसको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ से आपको देखने के लिए मिल जाएगा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। आपको क्या करना है, आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है। इसको सिलेक्ट कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है कैप्चा कोड। आपको इस वाले कैप्चा कोड को इस वाले में फिल कर देना है। तो आपको ध्यान रखना है कैप्चा कोड किसी भी तरह से हो सकता है। जैसे कि यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है नाइन्टी सेवन माइनस एटी, तो इसको माइनस करके जो रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट आपको यहाँ पे फिल करना है। तो चलिए हम लोग इसको फिल कर लेते हैं। तो आप देख पा रहे हैं नाइन्टी सेवन से एटी को माइनस करने के बाद जो सेवनटीन रिजल्ट है वो मैंने यहाँ पे फिल कर दिया है। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपको आपका जो रिजल्ट है वो देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो लिस्ट है, जिसका जिसका लिस्ट में नाम आया है वो नाम आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। तो चलिए पहले इसको हम लोग क्या करेंगे, डेस्कटॉप मोड में सेलेक्ट कर लेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, ऊपर में जो आपको थ्री डॉट देखने के लिए मिल रहा है आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डेस्कटॉप साइड मोड वाले ऑप्शन पे चले आना है। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना। कंटिन्यू पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं आपका जो पेज है वो डेस्कटॉप मोड पे हो चुका है। तो मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जिनका जिनका आवास योजना में लिस्ट में नाम आया वो नाम आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे बेनिफिशियरी का जो फादर या स्पाउस नेम है वो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है। उसके बाद आप देख सकते हैं स्कीम नेम है जो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण 2024 से 2025। उसके बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पे नरेगा जॉब कार्ड का जो नंबर है वो नंबर भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा। तो आप भी घर बैठे अपने मोबाइल से आसानी से चेक कर सकते हैं कि PM Awas Yojana 2024 का जो नया लिस्ट जारी हुआ उसमें आपका नाम आया है कि नहीं आया। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पूरी तरह समझ में आ गया है। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल में नहीं आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक।